आज है उनत्यस में दो हजार इक्यस मुरली का सार, मीठे बच्चे, जैसे बाबा प्यार का सागर है, उनके जैसा प्यार दुनिया में कोई कर नहीं सकता, ऐसे तुम बच्चे भी बाप समान बनो, किसी को रंज वा नाराज मत करो प्रश्न किस प्रकार के खयालात वा विचार चलते रहें, तो खुशी का पारा चड़ा रहेगा उत्तर, अभी हम ज्ञान रतनों से अपनी जोली भर रहे हैं, फिर यह खानिया आदी सब भरपूर हो जाएंगी वहां, सत्युग में हम सोने के महल बनाएंगे दूसरा, हमारा यह ब्राह्मन कुल उत्तम कुल है हम सची सची, सत्य नारायन की कथा, अमर कथा सुनते और सुनाते हैं ऐसे ऐसे खायालाद चलते रहें, तो खुशी का पारा चड़ा रहेगा धारना के लिए मुख्यसार, पहला, किसी भी उल्टी सुल्टी बात पर विश्वास नहीं करना है जो भी उल्टा पढ़ा है, उसे भूल अशरीरी बनने का अभ्यास करना है दूसरा, सिर्फ आशरवाद पर नहीं चलना है, स्वयम को पवित्र बनाना है बाप को हर कदम में फालो करना है, किसी को भी दुख नहीं देना है, नाराज नहीं करना है वर्दान, हर संकल्प और कर्म में सिध्धी, अर्थार्थ, सफल्ता प्राप्त करने वाले संपूर्ण मूरत भवव संकल्पों की सिध्धी तब प्राप्त होगी, जब समर्थ संकल्पों की रचना करेंगे जो अधिक संकल्पों की रचना करते हैं, वह उनकी पालना नहीं कर पाते इसलिए जितनी रचना जादा, उतनी शक्ती हीन होती है तो पहले व्यर्थ रचना बंद करो, तब सफल्ता प्राप्त होगी और कर्मों में सफल्ता प्राप्त करने की युक्ती है, कर्म करने से पहले आदी, मद्य और अंत को जानकर फिर कर्म करो इससे ही संपूर्ण मूरत बन जाएंगे स्लोगन समय पर दुख और धोखे से बचकर सफल होने वाला ही ज्यानी वा समझधार है ओम शान्ती झाला ही जाएंगे